दोस्तों, स्वागत है YouTube channel Indian army Gyan में। दोस्तों, एग्ज़ाम को लेकर बड़ी खबर हमारे पास आ चुकी है। तो दोस्तों, अभी की जो न्यूज़ है किसी एक AROs में बताएंगे और साथ में बताएंगे किस AROs में आपका एग्ज़ाम होने वाला है, जहां पोस्टपोन होने वाला है, ठीक है। तो पूरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। बता दूं कि आर्मर्ड सेंटर की हमने वीडियो डाल दी, वहां पे एग्ज़ाम होने के लगभग लगभग चांस पूरे हैं, ठीक है। लेकिन एक ARO है जिसका जो पहले से जो एग्ज़ाम की जो डेट दी गई थी वो 29 को दी गई थी, लेकिन यहाँ पे अभी बता दें कि वो पोस्टपोन हो गया। एक बुरी खबर है सेना पेपर को लेकर, क्योंकि यहाँ पे एग्ज़ाम है जो पोस्टपोन हो चुका है। किसका हो चुका है पूरी आपको जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। तो जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पे ऑफिशियल जानकारी आ चुकी है, इस वीडियो में आपको बताया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे खूब बुरी खबर तो है लेकिन आपको सुननी पड़ेगी। कॉमन इंटर एग्ज़ाम जो सीसी कटक का है वो हैज़ बीन पोस्टपोन 29 अगस्त को जो होने वाला है, has been postpone to the fresh date of the new information तक, ठीक है। आपको मेल के राही आपको इन्फॉर्मेशन दे दीजिए गई। जो अगली इन्फॉर्मेशन वो ट्वेंटी सॉरी फोर सितंबर को है। कौन से ARO का है यहाँ पे बता दूं कि कटक ARO का है, ठीक है। इनको जो एडमिट कार्ड है वो इसी महीने में सबसे पहले एडमिट कार्ड इन्हों को मिले थे कि 29 को एग्ज़ाम होने वाला है, लेकिन यहाँ पे AROs का exam Postpone हो चुका है। तो इसको मद्देनज़र रखते हो सकता है कि आने वाले जितने भी एग्ज़ाम हैं उनमें भी थोड़ा लग रहा है कि पोस्टपोन हो जाए, लेकिन घबराइए मत। यहाँ पे 4 सितंबर दे रखा है तो आपका मतलब कि हो सकता है सितंबर के महीने में हो। आप अपनी तैयारी छोड़ना नहीं, दिल छोटा नहीं करना, क्योंकि हम आपके साथ हैं, पूरी आर्मी आपके साथ है। आपको एग्ज़ाम होगा और जल्दी ही होगा, ठीक है। आप अपनी तरफ से अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि ये दिन दूर नहीं है जब आप इंडियन आर्मी का आपका सपना पूरा होने वाला है। तो कृपया दिल छोटा मत मत कीजिए और स्टडी बिल्कुल भी ना छोड़िए, ठीक है। एक महीना है, ठीक है, हो सकता है अगले सितंबर में हो जाए तो, लेकिन जितने यहाँ पे 5-6 महीने आपने काट लिए तो 1-2 महीने और की बात है, अब आपका एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। तो ये जानकारी आपको देनी थी। साथ में आपको एक और AROs का भी बता देंगे, वहाँ भी पोस्टपोन हो गया, कौन सा दिखाते हैं। यहाँ से देख सकते हो आपका गोपालपुर का मिलिट्री स्टेशन में जो होने वाला था एग्ज़ाम जो होने वाला था वो पोस्टपोन हुआ है, ठीक है। कटक जो रैली का था यहाँ पे अब मैसेज आ चुका है। तो जल्दी आपको और भी जानकारी मिलेगी किस में एग्ज़ाम होने वाला है किस में नहीं होने वाला, वो भी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। दिल छोटा मत कीजिए, हौसला बना के रखिए, क्योंकि एग्ज़ाम आपका होगा और 100% होगा, जल्दी ही होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।